हेलो गाईज, कैसे हैं आप लोग, I hope आप सभी अच्छे होंगे, आज मैं आप सभी के लिए एक healthy, nutritious and tasty fruit wedge रहता लेकर आई हूँ, जिसे बनाना तो easy है ही, साथ ये बच्चों से लेके बड़ों तक को काफी पसंद आने वाली चीज़ है, और ये जटपट ready भी हो जाता है, इसके लिए जो भी ingredients हैं, वो हम सभी के घर में easily available होता है, तो देखते रहिए इसमें क्या-क्या चीजों के ज़र्द पढ़ने वाली है, इसमें चाहिए हमें दही, mixed fruit, one tablespoon मैंने honey लिया है, इसकी जगे आप sugar भी use ले सकते हैं, मैंने थोड़ा सा चात मसाला भी या या use किया ह fruits में मैंने लिया है, चीकू, पापाया, मैंगो, ग्रैप्स and बनाना, आप अपनी choice के according and taste के according जो भी आपके घर में available है, वो fruits आप use ले सकते हैं, अगर आपकी बच्चों का apple पसंद है तो आप apple भी use ले सकते हैं बच्चे fruits को काफी avoid करते हैं, बट अगर आप इस तरीके से खिलाएंगे, तो वो avoid नहीं कर पाएंगे, बलकि आप से और ले कर खाएंगे इसमें मैंने जो fruits लिये हैं, सारे seasonal fruits हैं, आप इसमें कुछ fruits skip भी कर सकते हैं, या फिर अगर आपको कोई और fruits पसंद है, तो वो भी add कर सकते हैं इसमें आप ड्राइब fruits में काजू, बदाम, आप किश्मिस भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे हनी की जगा शुगर यूज़ ले सकते हैं, चाट मसाला तो हम add करेंगे ही, जिससे टेस्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा अब मैं कर्ड में अपने ये mix fruit add कर रही हूँ, इस वेज़ रायता में जो हम fruits ले रहे हैं, वो इसलिए ले रहे हैं, जिससे बच्चे easily खा लें, वरना आजकल बच्चे easily कोई fruit नहीं खाते हैं, ये देखें, मैंने इसमें mix कर दिया हैं, मैं उपर से चाट मसाला add कर रही अब मैं इसमें थोड़ा honey add करूँगी, जिससे थोड़ा खटा मीटा टेस्ट चाहेगा इसका अब honey add करने के बाद मैं इसे अच्छे से mix कर लूँगी, आप इसे normal temperature पर भी खा सकते हैं, और अगर आपको ये ठंडा पसंद है, तो आप इसे freeze में रखने के बाद भी खा सकते हैं, थोड़ा ठंडा होने के बाद ये ज़्यादा टेस्टी लगता है और अभी summer हैं तो ये chilled ही ज़्यादा better लगेगा, इसे मैं बॉल में सर्फ कर दूँगी इसी तरीके के quick and easy recipe अगर आप चाहते हैं कि मैं video upload करूँ तो आप मुझे comment में भी लिख सकते हैं, तो मैं जो recipes होती हैं जो बच्चों को काफी पसंद आती हैं उसकी video में जरूर upload करूँगे थैंक यू फर वाचिंग